आपको पता है अपना जो बॉडी होता है ना, वो एक डॉक्टर की तरह होता है। ये पेन क्यों होता है हमारे बॉडी में, आपने कभी सोचा है? Why do we feel pain? जब कुछ होता है तो हम पेन क्यों फील करते हैं? आपको पता है पेन का मतलब क्या है? P A I N, pay attention. Actually actually इसका फुल फॉर्म है, डिटेल में अगर हम समझे तो उसका मतलब है पे अटेंशन। तो आप लिख सकते हो pain is actually pay attention in need. यानी आपकी जब बॉडी को नीड होती है और आप जब अटेंशन नहीं देते हो तब पेन जनरेट होता है। मैं हमेशा कहती हूं कि pain it works like a compass. Compass direction बताता है, उसी तरह से वो पेन आपको बताता है कि उस एरिया में, उस बॉडी पार्ट में कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो हमने ध्यान नहीं दिया है जिसके वजह से कुछ वहां हो रहा है। I think आप लोग ये समझ रहे हो, है ना, बहुत अच्छे से। आपने कभी सोचा है आ, कभी किसी को फ्रैक्चर होता है तो उन्हें प्लास्टर लगाया जाता है, राइट? प्लास्टर लगाया जाता है ना। आपको पता है ना, वो प्लास्टर कुछ नहीं कर रहा है, उसे वो सिर्फ हाथ को सपोर्ट कर रहा है। आपका बोन जब क्रैक होता है, ब्रेक होता है, तो वो एक्चुअली अपने आप हील होता है। I hope you all know that. हमारा जो बोन है वो अपने आप हील होता है, प्लास्टर तो सिर्फ एक सपोर्ट होता है। मतलब कहने का मतलब ये, हमारे बॉडी में इतना पावर है, इतना पावर है हर सेल में, हमारे बॉडी के हर सेल में इतना पावर है, मैनिफेस्टेशन पावर है कि वो अपने आप हील हो सकता है। एक्चुअली मेडिसिन की जरूरत नहीं होती है। हमारा बॉडी, हमारे बोन्स, हमारे सेल खुद ही इतने पावरफुल है कि वो खुद ही हील हो जाते हैं। बट हम ये जानते नहीं है। पहले तो हम हमारे बॉडी को समझते नहीं है, समझते नहीं है और उसे डस्टबिन की तरह कुछ भी अंदर डालते रहते हैं। अब वो डालने के बाद तो जो आप डालोगे वो तो वो काम वैसे ही करेगा, जैसा खाना डालोगे वैसे वो खाना अपना काम करेगा, है ना। जैसे हर एक की अपनी एक ड्यूटी होती है, वैसे हर खाने की एनर्जी भी, खाना एनर्जी होता है, तो हर खाने की एनर्जी भी हमारे शरीर के अंदर जाने के बाद उस तरह से वो काम करती है। अब आप सोच रहे हो ये जो आप समोसा खा रहे हो ना, ये बर्गर जो खा रहे हो ना, दिखने में बड़ा सुंदर है, बड़ा टेम्पटिंग है, बट उसकी एनर्जी लेवल कुछ और ही है। अब वो अंदर जब जाएगा तो वो उसका काम तो करेगा ही करेगा, चाहे आप कुछ भी कर लो। जैसे जैसे अगर आप दो बिस्किट्स खाते हो तो उसमें 95% कैलोरीज होती है, है ना। आप एप्पल खाते हो, उसके सामने एक एप्पल अगर खाते हो तो उसमें भी 95 टू 98% कैलोरीज होती है। डिफरेंस देखो, जब दो बिस्किट हम खाते हैं तो हमारा पेट नहीं भरता, बट उसके सामने अगर हम एक एप्पल खाते हैं तो हमारा पेट भर जाता है। पता है क्यों? क्योंकि उसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं और वो दो बिस्किट में न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं, वो एप्पल में न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो चूज वाइजली, आप क्या सही चीज चुनते हो ना, वो बहुत मायने रखता है माय फ्रेंड्स, बहुत मायने रखता है। The point is how much you love your body. The point is how much you love your body. Um, आपके मोबाइल फोन कितने का है? टेन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड का तो आजकल मिलता ही नहीं है, बट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड प्लस के तो मोबाइल होते ही है। एक लाख, दो लाख के भी होते हैं, है ना, अस्सी हजार होते हैं ना, इतने कॉस्टली होती है। बट आपके पास है, आपके पास घर है तो वो भी तो लाखों का होगा, शायद करोड़ों का भी होगा, भले रेंट का भी होगा तो उसका रेंट भी तो भर ही रहेगा। मतलब आप वहाँ इन्वेस्ट कर रहे हो। आप लोग जो कपड़े लेते हो उसमें भी आप इन्वेस्ट करते हो, करते हो ना, वो भी तो कितने हजारों का होगा ही। यानी मोबाइल हो, आपका घर हो, आपका कार, कार भी तो हजारों का, लाखों का, करोड़ों का होता है, है ना। कार खैर हजारों का होता नहीं है, लाखों का ही होता है, करोड़ों का ही होता है, होता है ना। हम इन्वेस्ट करते हैं और हम कितना ध्यान रखते हैं ना, हमारे कार को साफ करना, हमारे व्हीकल को साफ करना, घर को साफ करना, ध्यान रखना। हम मेड भी कभी-कभी रखते हैं ताकि हम उसे पैसा देते हैं हमारा घर ध्यान रखने के लिए, साफ सफाई रखने के लिए। हमारे मोबाइल पे स्क्रीन गार्ड लगाते हैं, है ना, लगाते हैं ना, ऐसे कवर लगाते हैं ताकि खराब ना हो हमारा मोबाइल, पानी ना लग जाए, स्क्रैच ना आ जाए, इसलिए स्क्रीन गार्ड लगाते हैं। कितना ध्यान रखते हैं यार, क्योंकि पैसे दिए होते हैं ना, पैसे दिए होते हैं तो ध्यान तो रखना ही पड़ता है। How many of you feel yes we do take care of all this thing? Chat window में say why in the chat window. Yes, come on, quickly, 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 because I want to understand. क्योंकि हम वो चीजों को डिस्ट्रॉय करते हुए नहीं देख सकते हैं, क्योंकि आपने उसको खरीदा है तो उसको डिस्ट्रॉय नहीं करना है, है ना। पर आपको पता है वो अगर जितने भी चीजें हैं ना, ये मोबाइल कार, ये अगर डिस्ट्रॉय हो जाए ना तो हम शायद दूसरा खरीद सकते हैं। हाँ हाँ हाँ, हकीकत है ये, खरीद सकते हैं, खरीद सकते कि नहीं? मोबाइल आपका कभी खराब हुआ होगा तो आपने तो फिर से कुछ दिनों के बाद तो खरीदा होगा ही, कुछ ना कुछ करके। और मोबाइल बिना तो जिंदगी अधूरी है यार, है ना। लैपटॉप है, मोबाइल है, डिस्ट्रॉय हुआ होगा या खराब हो गया होगा, कुछ हुआ होगा तो डैमेज हुआ होगा तो डेफिनेटली आप खरीद लेते हैं। बट यू नो है, एक अनोखी चीज है जो शायद हम जानते हैं, ये बॉडी ना डैमेज हो जाए ना तो दूसरा नहीं मिलता। सीरियसली यार, पता नहीं क्यों है ऐसा, मुझे नहीं पता, बट ये हकीकत है। और आप लोग जानते हो ना, ये बॉडी हमें फिर से नहीं मिलता है। अपने आप से आज पूछो, आपकी बॉडी की वैल्यू क्या है? क्या है आपकी बॉडी, बॉडी की वैल्यू? सीरियसली प्राइसलेस। पर मुझे ऐसा लगता है काश आपको आपकी बॉडी का प्राइस पता होता तो शायद उस मोबाइल से ज्यादा, उस घर से ज्यादा, उस कपड़े से ज्यादा, उस कार से ज्यादा, हर वो एक चीज से ज्यादा आप आपके शरीर का ध्यान रखते हैं। लोग पागल नहीं है कहने के लिए Health is Wealth. ये सिर्फ बोलने के लिए मत बोलो, लिखो health is the real wealth. हमारा बॉडी सही में बहुत ज्यादा कीमती है, सबसे ज्यादा कीमती है। भले ही हमें वो फ्री में मिली है, पर वो सबसे ज्यादा कीमती है। Is the precious asset we have. Asset यानी मालूम है ना, एसेट यानी पता है ना आपको, जैसे आपकी प्रॉपर्टीज होती है, है ना, जेवर होता है, वो एसेट है। वो क्या लेके जाने वाले हैं ऊपर? एक समय के साथ ना बोर भी हो जाएगा, आप यूज भी नहीं करोगे। उस वक्त ऐसा लगेगा सिर्फ आपका शरीर ही अच्छा चले ना तो बहुत है। मरना सभी को है, मुझे पता है। आप बोलोगे मैम सबको मरना है जी के, अरे पर जी के मरो ना यार, मर मर के क्यों जी रहे हो? आप दवाइयां खाने जैसे खाते हो या खाना दवाई जैसे खाते हो? Do you have food like medicine और you have medicine like food? Trust, trust me, there are people who have reversed their diabetes, thyroid, weight and everything by just taking proper care. Just by taking proper care. कहते हैं आयुर्वेदा का एक प्रोवर्ब है, सही में लिख लीजिए, मैं हिंदी में कोशिश करती हूँ ट्रांसलेट करने की। अगर हमारा डाइट गलत है ना, अगर हमारा डाइट यानी खाना गलत है ना, तो मेडिसिन काम नहीं करता। Yeah. If our diet is wrong, medicines is of no use. But when our diet is good, when our diet is correct, there is no use of medicine. जब अपनी डाइट सही होती है ना, खाना सही होता है ना, तो मेडिसिन्स की जरूरत नहीं होती है। आपको क्या कुछ समझ में आ रहा है?
क्योंकि कोई भी दवाई लोगे ना आप तो वो उस पार्ट को तो ठीक कर देगा, बट दूसरे पार्ट को डैमेज करके जाएगा। ये दवाई का काम ही होता है, हम उसे कुछ कर नहीं सकते। It, it, it is just like that, it is just like that. How many of you feel we should take care? कितने लोग यहाँ ऐसे है कि छोड़ ना, मोटा हो तो क्या हो गया, मोटी है तो क्या हो गया, जो है मैं जैसी हूं वैसे ठीक हूं। नहीं, वो ठीक नहीं है। झूठ मत बोलो अपने आप से, झूठ मत बोलो। This is wrong motivation. सिर्फ कहने के लिए अपने आप से झूठ बोल रहे हो ताकि अपने आप को फेस कर सको। मन तो आपका भी दुखता है जब आप वो ड्रेसेस नहीं पहन पाते हो जो आपको पसंद है और वो दिखना चाहिए वैसे। झूठ मत बोलो अपने से। जब अपने आप से आप झूठ बोल रहे हो ना तो तो डबल तकलीफ हो रही है। क्या है? Why can't you love and respect your body? Why? What is the reason? अरे लोग तो दगा दे ही देते हैं, पर शरीर नहीं दगा देता है। आप दगा देते हो आपके शरीर को, ध्यान न रखते हुए, ग्रांटेड लेते हुए। प्यार और रिस्पेक्ट करके देखो अपने बॉडी से, देखना आपका बॉडी कितना ब्यूटीफुली रिएक्ट करेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है सही न्यूट्रिएंट्स का खाना खाना, सही समय पे खाना, सही अमाउंट का खाना बहुत जरूरी है। आज आप नौ बजे खाओगे, कल दस बजे खाओगे, परसों ग्यारह बजे, तरसों फिर से सात बजे, अरे आपका बॉडी कितना कंफ्यूज हो जाएगा। And when we are confused, when we are confused, can we take decisions? Tell me, can we take decisions? No, you can not take decisions. अब आप आपकी बॉडी को कितना कंफ्यूज कर रहे हो, आप मुझे बताइए। किसी दिन इस समय पे, किसी दिन उस समय के, किसी दिन इतना, किसी दिन उतना हो रहा है ना आपका बॉडी कंफ्यूज। अब आपके बॉडी को समझ ही नहीं आ रहा है काम कर, करना कैसा है। फिर आखिर में वो क्या कहता है, छोड़ यार, नहीं दे रहा है ये ध्यान मेरी तरफ। अब होती है बीमारी की शुरुआत। फिर धीरे धीरे ऐसा कुछ डैमेज होते जा रहा है आपके बॉडी में, और धीरे धीरे आपको पता चलता है आपको ये बीमारी हुई है, वो बीमारी हुई है, ये बीमारी हुई है। कुछ की दवाइयां ले लेते हैं और फिर इमोशनल पैटर्न डिस्टर्ब हो जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज या सबसे क्रिटिकल चीज जो खराब होती है वो है इमोशंस। जब आपका बॉडी खराब हो जाता है, आपके इमोशंस कंप्लीटली डिस्टर्ब हो जाते हैं। और कितने लोग ये मानते हैं जब वो इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं तो इमोशनल ईटिंग करते हैं।
जब हम लो ऑन इमोशंस रहते हैं, डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी लो, तब हम गलत खाना खाते हैं, गलत समय पे खाना खाते हैं, गलत अमाउंट का खाना खाते हैं, है ना? और क्या होता है कुछ महीनों बाद, दो महीने पहले ली हुई ड्रेसेस आपको हो नहीं रही है, और धीरे धीरे आप और भी डिप्रेशन में जा रहे हो, क्योंकि आप आपके शरीर को फीड नहीं कर रहे हो, आप आपके नेगेटिव इमोशंस को फीड कर रहे हो, और वो बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। अब आप डॉक्टर के पास जाओगे कि ये बीमारी तो है, इसकी दवाई तो है, अब मुझे डिप्रेशन हो गया उसकी दवाई दो, अब मुझे एंजाइटी हो गई उसकी दवाई दो, अब मुझे स्ट्रेस हो रहा है उसकी दवाई दो, और आप बेवकूफ बनते जा रहे हो। Are you crazy? मुझे एक बंदा बता दो जो स्ट्रेस की दवाई लेता है और वो स्ट्रेस फ्री लाइफ जी रहा है। नहीं, नहीं होता। आप या तो सोते रहोगे दिन भर, काम में कोई मूड नहीं, कुछ भी नहीं, आपकी लाइफ पहले जैसे है ही नहीं, और आपको लग रहा है वो दवाई ले रहे तो थोड़ा स्ट्रेस कम है। वो कम नहीं है, उस पार्ट को, उस ब्रेन के एक पार्ट को आपको पता है क्या कर दिया है, सुन्न कर दिया है। उसके सेंसेस को बधीर हिंदी में बोलते हैं, सेंसलेस कर दिया है, इसलिए आपको सेंस नहीं हो रहा है। अरे ऐसे कितने अच्छे अच्छे चीजें हैं जिससे आप स्ट्रेस फ्री लाइफ जी सकते हो, अपने इमोशंस को कंट्रोल में कर सकते हो। याद रखना, अगर आप आपके इमोशंस को कंट्रोल नहीं करोगे तो इमोशंस आपको कंट्रोल करने लग जाएगा। तो जिंदगी में कितनी भी खुशी आ जाएगी ना, आप थोड़ी देर के बाद जाओगे और आपके पुराना वाला जो लो फ्रीक्वेंसी वाला नेगेटिव इमोशन है ना, उसमें फिर से चले जाओगे आप, क्योंकि वो आपकी आदत बन चुकी है, आपका वो पैटर्न बन चुका है। सो, जो आपके रीजन में, रीजन में ग्रो होता है, जैसे fruits and vegetables seasonal, they are the best to feed your brain and body. Artificial चीजों से बचे, have dry fruits, have fruits. कहते हैं जितना आप होल चीज खाते हो ना, नेचुरल होल चीज, वो आपके बॉडी को एक्चुअली मेंटेन करता है, वो आपके रिंकल्स को आने नहीं देता है जल्दी, वो आपके चेहरे पे ग्लो रखता है, वो आपके बॉडी एनर्जी को मेंटेन करता है। और आपकी जैसे बॉडी की एनर्जी है ना, वैसे आपका थॉट्स होगा, और जैसे आपके थॉट्स होंगे वैसे ही आपकी लाइफ बनते जा रही है, आपकी आइडेंटिटी बनते जा रही है। My friends, how you eat, slowly slowly चबाकर खाना है, पीछे कोई कुत्ता लगा नहीं है आपके, कोई ट्रेन नहीं है, कुछ नहीं है। प्रॉब्लम क्या है यार आराम से खाने में? आपका स्टमक है, आपका खाना है, आपका समय है, आपका बॉडी है। Give time, give time to eat, give time to digest. एक घंटा हुआ नहीं खाना खाकर फिर से कुछ तो भी लेना है और खाना है। यार पहले वाला खाने को डाइजेस्ट तो होने दो। आपको पता है हर चीज जो खा रहे हो ना उसके अलग अलग टाइमिंग्स है डाइजेस्ट होने के। किसी को आधा घंटा लगता है, किसी को दो घंटा लगता है, किसी की चीज को तीन घंटा लगता है, किसी को पांच, किसी को बारह, किसी को पच्चीस, किसी को पचास। उसे पचने तो दो, उसे डाइजेस्ट तो होने दो, उसे ब्रेक डाउन तो होने दो अंदर शरीर में। उसके पहले ही आपको और कचरा डालना है और और भी बॉडी को डिस्टर्ब कर रहे हो आप। And your body actually shows your mental health. आप मेरे सामने आ जाइए, मैं आपको देखकर बता सकती हूँ आपका मेंटल हेल्थ कैसा है। आप मुझे एक बॉडी पार्ट बता दीजिए जहां आपको पेन होते रहता है, मैं आपको बता सकती हूँ आप इमोशनली कहाँ डिस्टर्ब्ड हो, what is lacking in your life, and it will just take five to ten minutes to scan you कि कौन से चक्रास ब्लॉक्ड है, आपके कौन सी एनर्जी ब्लॉक्ड है, आप क्यों इनसिक्योर फील कर रहे हो, आप क्यों इमोशनली लो फील कर रहे हो, क्यों आपको फाइनेंशियल इश्यूज आ रहा है। आपका बॉडी बता देता है, आपका बॉडी सही में बता देता है। And that's the truth, that's the real truth. So अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार किसी को नहीं समझ में आता, मैं तो हैप्पी गो लकी पर्सन हूं, ओवरवेट हूं तो क्या हो गया, पर जिंदा दिल से रहती हूँ, क्यों खुद को झूठ बोल रहे हो यार? कितना दिखावा करोगे? खुद को जवाब देने के लिए डरते नहीं हो? आईने में जब खड़े रहते हो तो खुद को देखकर सच में बोलो कि आप कितना सच बोल रहे हो। And everybody deserves to be healthy and fit. Yes और no? In fact I should ask yes और यस। ऑप्शन सिर्फ यस और यस ही देना चाहिए। How many of you feel your body should be fit? फिर वो जेंट्स हो, मेल हो या फीमेल हो, दैट डजंट मैटर। बेल्ट के बाहर अगर आपकी तोन आ रही है ना, तो आप अनहेल्दी हो। अगर आप बार बार इमोशनली वीक हो रहे हो, लो हो रहे हो, नेगेटिव फील कर रहे हो, it's a point to worry. That means your body is disturbed, hundred and ten percent disturb. आपको पता है पांच से छह घंटे according to American College of Sports Medicine, पांच छह घंटा लगातार जब हम बैठते हैं ना तो 50% डेथ रेट बढ़ जाता है। Chances of your life span is decreasing 50%. तो पांच छह घंटा कंटिन्यूस कभी बैठना ही नहीं है। Sitting is the most dangerous dangerous thing you are doing to your body. एक घंटा हुआ ना, उसके बाद कम से कम पांच से दस मिनट आपको वॉकिंग करना है। मूवमेंट, जितना मूवमेंट लाओगे ना उतना powerful. Remember, movement is medicine. Write that sentence. Movement is medicine. M I M. Movement is medicine. तो जितना मूवमेंट रहेगा आपके बॉडी में वो मेडिसिन की तरह काम करेगा। तो दिन भर में यार एटलीस्ट 45 मिनट्स आपने एक्सरसाइज करना चाहिए। Let it be any kind, Zumba हो, एरोबिक्स हो, जिम हो, योगा हो, कुछ भी हो, वॉकिंग हो, जॉगिंग हो, स्प्रिंट हो, you have to do it. और बाद में पूरे दिन भर में if you are on screen, जैसे मैं I am lot of into coaching, तो एक घंटा कोचिंग का हो गया, डेढ़ घंटा हो गया, I will start walking for 10 minutes. Again I am sitting and I am coaching. After one, one and a half hour, I will get up 10 minutes walking. या एक जगह पे I just do stepping, marching और जस्ट जॉगिंग. और आप कर सकते हो अपने एज के अनुसार मूवमेंट कीजिए ना। कितने लोग हैं जो यहाँ जमीन पे बैठते हैं और फिर दोनों हाथ का सपोर्ट लेकर उठते हैं? कितने लोग हैं यहाँ? Type in I in the chat window. Let me tell you, your body is more than your age. मतलब अगर आप एक्चुअली 40 के हो ना, आपका बॉडी 60 का है। आप अगर 30 के हो तो आपका बॉडी 50 का है। And that is something very dangerous to understand कि आप बैठते वक्त तो कंफर्टेबली बैठ जाते हो, बट जब खड़े होना होता है ना तो आपको सपोर्ट की जरूरत होती है। This is a dangerous sign my friends. So if I understand, I will understand. So काम करना शुरू कर दो, वॉकिंग करना शुरू कर दो। It's very important. Movement is very, very important. Remember, the more you move, the more you move, the more efficient the cells in your body will start working. आपके बॉडी में जो सेल्स है ना, वो बहुत अच्छे से काम करना शुरू कर देंगे। तो movement is must. So today, from today, 30 days, what will you promise me? In every 2 hours, you will do any kind of physical activity to 5 to 10 minutes. Type in IP, that is I promise, in the chat window. Come on, quickly. At least 10 minutes in every 2 hours, you will just do any kind of movement.
Thank you. Sleep very very important. अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ बस यार मतलब रात के दो बजे भी सो जाओ तो ठीक है और सुबह, something very wrong. Sleep is needed. किसी शरीर को छह घंटा लगता है, किसी को सात, किसी को आठ, but minimum six to seven hours आपके बॉडी को रेस्ट की जरूरत होती है और होनी चाहिए, क्योंकि नींद ही ऐसी चीज है जहां आपका बॉडी ऑटोमेटिकली रिपेयर हो रहा है। Your body is getting repaired, healed when it is sleeping. It's very very important. इसलिए हैवी खाना खा के मत सोइए। And I tell you tell you a great tip. अगर आपको वेट लॉस करना है, आपको हमेशा फिट रहना है, आपको आपका बीपी और डायबिटीज को हमेशा के लिए रिवर्स करना है, छह साढ़े छह के बाद नमक लेना बंद कर दो, नमक लेना बंद कर दो, seriously. And I promise you in thirty days you will see changes in your sleep, you will experience good sleep, you will feel energetic throughout the day. Your thought process is going to be really powerful and positive. Your approach towards people in every situation is going to be great. So try करो। अगर आपको भूख लग रही है क्योंकि आदत बन चुकी है लेट खाने की, तो आप भूख लगे तो ड्राई फ्रूट्स खा लो या कोई पल्पी फ्रूट खा लो। पल्पी फ्रूट मीन्स जिसमें सिट्रस ना हो, यानी banana is okay, apple is okay, chikoo is okay, है ना। These are pulpy fruits, you can have it. Sitaphal, custard apple, that is, you can have this kind, और you can just have, you know, थोड़े से नट्स ले सकते हो, you can even go for milk. And वो नट्स धीरे धीरे अच्छे से चबा के खाना है, भले ही आप पांच ले लो बादाम, okay for example, but when you are taking a bite, chew it a lot of time. जितना आप चू मूवमेंट करोगे ना, उतना डाइजेशन अच्छा होगा एंड उतना आपका बॉडी ना अच्छे से वर्क करना शुरू कर देगा। And pranayama is one of the most important factor that is a must daily routine में आप pranayama, that is called breathing exercise, any kind of breathing exercise, Google it and go for it. Promise yourself कि दिन में दो बार आप प्राणायाम करोगे। एंड आई चैलेंज यू, आपके जो भी एफर्मेशंस है वो पूरे होने लग जाएंगे। पता है प्राणायाम से क्या होता है? आपकी ईड़ा नाड़ी, पिंगला नाड़ी, यानी सूरज और चांद जो आपके बॉडी में एक्चुअली होती है, सूरज की एनर्जी और चांद की एनर्जी आपके बॉडी में होती है, moon and sun energy it's called. इसे कहते हैं यिंग यांग भी। वो बैलेंस होने लग जाता है, और वो जब बैलेंस होता है ना तो आपके साथ तो चक्र भी बैलेंस होने लग जाएंगे, और वो जब बैलेंस होने लग जाएगा आप मेडिसिन फ्री लाइफ जीने लग जाओगे।
And we have so many records in our students list that they are living a medicine free life. उनके डोसेस कम हो गए, काफी लोगों के मेडिसिन बंद हो गए। They are getting powerful results and I want you all to do that. So promise that you are going to do that. So check your emotions, check what you're eating, check what time you're eating, check how you're eating. Create, you know, always be in movements. Movements बहुत important है, very, very, very. I believe, you know what is health? मैं आपको बताती हूँ health क्या होता है। 80% mind, 20% body. Write it. What is health? 80% mind, यानी thoughts, emotions, patterns, behavior, and 20% body, जो आप खाते हो, तब मिलकर ही 100% वर्क करता है आपके हेल्थ के ऊपर। तो भाई आपके lifestyle को चेंजेस लाना है और ये कोई नहीं ला सकता, आप ही ला सकते। Don't be lazy, come in the must world. If you have promised from tomorrow you will go walking, you will exercise, be it on your words. क्योंकि, क्योंकि यूनिवर्स बोल रहा है, जब ये अपने ही शब्दों को नहीं पाल रहा है, ये अपने ही शब्दों को नहीं फॉलो कर रहा है, तो इसका कोई हक नहीं बनता है कोई भी यूनिवर्स से डिमांड करने का, बिकॉज ये ट्रस्टवर्दी इंसान नहीं है। और यूनिवर्स उसी की मदद करता है जो ट्रस्टवर्दी होता है। How many of you understand powerful? ये सेंटेंस जो मैं कह रही हूँ, it is powerful. How many of you understand that? Because if you are not a trustworthy person और you are not vibrating with the energy of trust, the universe is not going to work for you. The universe is not going to trust you. And what vibration you are vibrating at then? कौन सी फ्रीक्वेंसी है आपके पास? नो ट्रस्ट वाली, है ना? तो आप कैसे लोग को और सिचुएशंस को अट्रैक्ट करोगे अपने लाइफ में? आप समझ में आ रहा है कि लोग आपको चीट क्यों कर रहे हैं, धोखा क्यों दे रहे हैं, आपको फॉलो क्यों नहीं कर रहे, आप पे विश्वास क्यों नहीं कर रहे? अब समझ में आ रहा है? क्योंकि आप अपने आप के साथ लॉयल नहीं हो। और यूनिवर्स तो देखता ही है। यूनिवर्स तो आपके लिए ही मतलब 24 घंटे 24 आवर्स वो आपके लिए काम कर रहा है और वो वही काम कर रहा है जो मैसेजेस आप सेंड कर रहे हो। अब चॉइस आपकी, आप क्या मैसेज सेंड कर रहे हो यूनिवर्स की तरफ, यूनिवर्स उस तरह से आपके लिए काम कर रहा है। तो भाई मैं तो यूनिवर्स की तरफ अच्छे मैसेज सेंड करती हूँ। Thank you, thank you, thank you universe. I love and respect my body. I love and respect the food what I am eating. I take care of my body. Every food I eat has powerful positive energy. Every cell in my body is super intelligent and it knows how to heal by itself. भाई मैं तो कर रही हूँ और मैं तो मेडिसिन फ्री लाइफ जी रही हूँ।
लाइव एग्जाम्पल है सीरियसली। और आप लोग को अगर मेरी हिस्ट्री पता है तो ये जानते थे कि मुझे भी सारे डिजीजेस थे। चलता फरता दवाई का दुकान मुझे मेरे रिलेटिव्स बुलाते थे। कभी भी देखो पूजा को क्या हो रहा है तो छींक रही है, पूजा को क्या हो रहा है तो थ्रोट इन्फेक्शन ही है, पूजा को क्या है, अरे बाप रे अभी तो डायबिटीज आ गया, थायराइड भी आ गया, इतनी मोटी हो गई, अरे ये तो डिप्रेशन में आ गई। वो सुन सुन के ना कान पक चुके थे मेरे। मैंने सोचा यार क्या यार बॉडी मेरा और लेबलिंग पूरी दुनिया कर रही है, है ना? सच बोलो, बॉडी आपका है ना, लेबल्स कौन दे रहा है? बाहर वाले। क्यों? किसने परमिशन दी? आपने ही परमिशन दी, आपने ही आपकी आइडेंटिटी क्रिएट की है। तो अपनी आइडेंटिटी कौन क्रिएट करेगा फिर से रिवर्स? क्योंकि पहले तो आप ऐसे थे नहीं, पहले तो बड़े फिट एंड फाइन थे, यंग थे तब। तो हो क्या गया यार अचानक? किसी ने धोखा दे दिया क्या जो मायूस हो गए अपने शरीर से? हुआ क्या? क्या बिजी हो गए बाकी सब चीजों में? भाई जाते टाइम एक ही चीज आपके साथ जाने वाला है, एंड तक, आपके लास्ट सांसों तक एक ही चीज आपके साथ रहने वाला है। ना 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 ना, आपका हस्बैंड नहीं, नहीं नहीं, आपकी वाइफ तो बिल्कुल भी नहीं, आपके बच्चे तो और भी नहीं, आपकी प्रॉपर्टीज तो वो भी नहीं, आपका पैसा, आपका जेवर कुछ भी नहीं, आपका घर, आपका कुछ भी नहीं, सिर्फ आपका बॉडी। सुकून की मौत चाहते हो ना तो सुकून की लाइफ जियो। Don't disturb your body and you have no rights. ये यूनिवर्स ने आपको गिफ्ट दिया है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपके बॉडी का ध्यान रखना है। इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी ना कि आपकी नेबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके बॉडी का ध्यान रखने का। It's your responsibility. So please take your responsibility from now. Don't run away. अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागोगे तो कौन सी एनर्जी पे आप वाइब्रेट कर रहे हो? नो रिस्पॉन्सिबिलिटी पे। तो आपको कैसे लोग और सिचुएशंस मिलेंगे जो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। मैं कह रही हूं, आप जिस फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट करोगे आपके लाइफ में वही होना है और वही होगा। Surround yourself with such positive people that they help you to be healthy. They help you to be healthy. यानी वो भी अपने शरीर का इतना ध्यान रखते हैं, वैल्यू करते हैं। तो बस ऐसे लोगों से अपने साथ सराउंड हो जाओ, ऐसे बुक्स देखो यार, ऐसे वीडियोस देखो जो हेल्थ में आपको मदद करे, जो सही राह पे चलने के लिए मदद करे। You need to transform your health back to the best phase when you were. That was your peak time in life when you were fit, healthy. मतलब याद करो जब आप बहुत हेल्दी थे, आप जब फिट थे ना, तो आप कितने खुश थे।
आपके आसपास के लोग कैसे थे, आपके लाइफ में आप कितनी अच्छी अच्छी चीजों को अट्रैक्ट कर रहे थे। ये सच है ना, आप जानते हो ना। तो फिर क्या हो गया है आज, क्या हुआ है, किसने रोका है भाई आपको? आपने खुद ने अपने आप को रोका है। आपने इतना इंपॉर्टेंस दे दिया बाकी मटेरियलिस्टिक चीजों को, यार भूल गए अपने बॉडी को। Start loving and respecting your.